दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे। आज की सबसे पहली खबर, चारा घोटाले के पांचवें केस में भी लालू दोषी। डोरंडा ट्रेजेडी घोटाले में हिरासत में लेकर रिम्स भेजे गए लालू, सजा का ऐलान 21 फरवरी। जी हां, 950 करोड़ रुपए के देश के बहुचर्चित चारा घोटाले के सबसे बड़े केस में मंगलवार को फैसला आ गया।
जी को।
सीबीआई की विशेष अदालत ने आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव सहित पचहत्तर आरोपियों को दोषी करार दिया है, 24 लोगों को बरी कर दिया है।
वह है।
सजा का ऐलान 21 फरवरी को होगा। आरजेडी सुप्रीमो को कोर्ट की ओर से दोषी करार देते ही पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। इसके बाद उनके वकील के अनुरोध पर उन्हें जेल न भेजकर रिम्स में भेजा गया है। लालू कागजी प्रक्रिया पूरी करने के लिए कोर्ट से होटवार जेल गए, फिर वहां से रिम्स चले गए। 21 फरवरी तक वह यहीं रुकेंगे। दूसरी तरफ चारा घोटाले पर लालू के बेटे की प्रतिक्रिया, तेजस्वी बोले एक केस को कई हिस्सों में बांटा, जनता की अदालत में लालू गुनाहगार नहीं। जी हां, डोरंडा कोषागार से निकासी के मामले में सीबीआई की विशेष अदालत ने लालू प्रसाद को दोषी करार दिया है।
नहीं।
इनके बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि सभी को कोर्ट के फैसले का पालन करना चाहिए, यह कोई अंतिम फैसला नहीं है।
ये।
हम लोग हर केस में हाईकोर्ट गए हैं, लालू जी जरूर बरी होंगे। हाईकोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट है। कई बार ऐसा होता है कि हाईकोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में पलट जाता है। देश की जनता देख रही है कि आज़ादी जब से मिली है तब से लेकर अब तक एक ही घोटाला हुआ है, आईन कोई घोटाला हुआ ही नहीं है। अगली बड़ी खबर, बिहार के बयालीस हजार शिक्षकों के लिए अच्छी खबर, तेईस से मिलेगा नियुक्ति पत्र। जी हां, बिहार के प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के करीब इक्यानवे हजार रिक्त पदों पर वर्ष 2019 से आरंभ हुई नियोजन प्रक्रिया में अंतिम रूप से चयनित करीब बयालीस हजार अभ्यर्थियों को तेईस फरवरी से नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। शिक्षा विभाग के अधिकारियों को देखरेख में नियुक्ति पत्र नियोजन इकाई के माध्यम से बांटा जाएगा। नियुक्ति पत्र प्राप्त करते ही शिक्षक योगदान कर सकेंगे। पात्रता और प्रशिक्षण प्रमाण पत्रों की जांच जिनकी पूरी हो गई है उनके वेतन का भुगतान भी आरंभ हो जाएगा। जिनके नहीं हुई होगी उन्हें जांच में सही पाए जाने पर वेतन मिलना आरंभ हो जाएगा। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विभागीय सभागार में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर तेईस फरवरी से नियुक्ति पत्र बांटे जाने की घोषणा की है। बड़ी खबर, बिहार में 15 फरवरी को मनेगा शहीद दिवस, सीएम नीतीश ने किया ऐलान। तारापुर शहीद दिवस को पाठ्यक्रम में शामिल करेगा शिक्षा विभाग। जी हां, मुंगेर के तारापुर शहीद स्मारक, शहीद पार्क और शहीदों के आदमकद प्रतिमा को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सीएम नीतीश कुमार ने लोकार्पण किया। इस दौरान अपने भाषण में सीएम ने दो बड़ी घोषणाएं की है। 15 फरवरी को प्रत्येक साल तारापुर दिवस को राज्य के समारोह के साथ मनाया जाएगा।
साथ ही शिक्षा विभाग के द्वारा इसे पाठ्यक्रम में भी शामिल कराने की बात कही गई है। आपको बता दें कि तारापुर बिहार के मुंगेर जिला का एक अनुमंडल है। यह कस्बानुमा शहर तारापुर 15 फरवरी 1932 को ब्रिटिश हुकूमत द्वारा हुए भीषण नरसंहार के लिए प्रसिद्ध है। आज़ादी के दीवाने चौंतीस वीरों ने तारापुर थाना भवन पर तिरंगा फहराने के संकल्प को पूरा करने के लिए सीने पर गोलियां खाई थी और वीर गति को प्राप्त हुए थे। बड़ी खबर, बिहार के पहली सफारी के लिए हो जाइए तैयार। नीतीश कुमार 16 यानी आज करेंगे राजगीर वाइल्ड लाइफ जू सफारी का उद्घाटन। जी हाँ, बिहार के राजगीर में जू सफारी का बुधवार यानी 16 फरवरी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा उद्घाटन करेंगे। नीतीश कुमार के ड्रीम प्रोजेक्ट में से यह एक प्रोजेक्ट बनकर तैयार है। आपको बता दें कि इसके बन जाने से राजगीर पर्यटकों के लिए बिहार में अब सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र बन गया है। एक सौ इक्यानवे दशमलव बारह हेक्टेयर में फैले राजगीर जू सफारी न केवल पर्यटन के लिहाज से बल्कि जू सफारी पर्यटकों के लिए रोमांच से भरा होगा। यहाँ आने के बाद पर्यटक न सिर्फ सफारी का आनंद ले सकेंगे बल्कि शेर से लेकर दूसरे जानवरों को भी खुले में विचरते देख सकेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली दर 9.9 प्रतिशत तक बढ़ाना चाहती है कंपनी, एक अप्रैल से लागू होंगे नए रेट। जी हाँ, विद्युत भवन टू में एक अप्रैल से राज्य भर में लागू होने वाले नए विद्युत दर निर्धारण पर मंगलवार को जन सुनवाई हुई। उपभोक्ताओं ने कहा कि बिजली दर में कमी लाई जाए, बिजली कंपनी के नुकसान 15 प्रतिशत भरपाई की अनुमति दी जाए, ग्रामीण क्षेत्र में सूद को माफ करके बिल वसूली की जाए। वहीं बिजली कंपनी ने 9.9 प्रतिशत विद्युत दर में वृद्धि और घरेलू शहरी के तीन स्लैब में एक स्लैब को हटाने की मांग की है। कंपनी ने कहा है कि राज्य सरकार से हुए नुकसान की भरपाई के लिए 930 करोड़ अनुदान मिलने के बाद भी 440 करोड़ का राजस्व गैप होगा। विद्युत दर वृद्धि के प्रस्ताव को मंजूर किया जाए। इस दौरान बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने बिजली कंपनी के दावे और उपभोक्ताओं के पक्ष सुनने के बाद फैसले को सुरक्षित रख लिया है। 15 मार्च के बाद फैसला आने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान का राजभवन मार्च, पुलिस ने चिराग को हिरासत में लिया, सरकार को बर्खास्त करने की मांग। जी हां, राजधानी पटना से बड़ी खबर सामने आ रही है। लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। चिराग पासवान बिहार सरकार को बर्खास्त करने की मांग को लेकर राजभवन मार्च पर निकले थे। डाक बंगला चौराहा और आयकर चौराहे के पास पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन कार्यकर्ता नहीं माने। इसके बाद हड़ताली मोड़ के पास पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया और चिराग को हिरासत में लेकर सचिवालय थाना में ले गए।
बड़ी खबर, बिहार इंटरमीडिएट परीक्षा संपन्न, अब शुरू होगी कॉपियों की जांच, अगले महीने आएगा रिजल्ट। जी हाँ, एक फरवरी से आयोजित इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा का सोमवार चौदह फरवरी को संपन्न हो गया। अब सत्रह फरवरी से बिहार बोर्ड मैट्रिक की परीक्षा शुरू होगी। इंटर परीक्षा समाप्त होने से पहले ही बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटर की कॉपियों की जांच की पूरी तैयारी कर ली है। इंटर की कॉपियों की जांच 26 फरवरी से शुरू होगी और इसे 8 मार्च तक समाप्त कर लेना है। साथ ही संभावना है कि इस बार भी समिति प्रशासन इंटर परीक्षा का रिजल्ट देश भर में सबसे पहले मार्च में ही कर देगा। आपको बता दें कि पिछले साल बोर्ड प्रशासन ने 26 मार्च 2021 को ही इंटर परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया था। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर से टाटा रांची के लिए एसी बस का सेवा शुरू, 18 फरवरी से परिवहन निगम शुरू करेगा परिचालन। टाटा के लिए देना होगा आठ सौ पचास रुपये किराया। जी हाँ, अब मुजफ्फरपुर से टाटा रांची के लिए एसी बस सेवा का परिचालन शुरू होगा। आगामी 18 फरवरी से पथ परिवहन विभाग इसका परिचालन करेगा। इसके लिए विभाग ने हरी झंडी दे दी है। इसके साथ ही भाड़ा और टाइम भी तय कर दिया गया है। मुजफ्फरपुर रांची टाटा रोड पर परिचालन निगम की दो बसों का परिचालन किया जाएगा। इस रूट पर पहली बार सरकारी बसें चलाई जा रही है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि मुजफ्फरपुर से टाटा का किराया आठ सौ तेईस रुपये रखा गया है। वहीं मुजफ्फरपुर से रांची का किराया छह सौ छत्तीस रुपये रखा गया है। अगली बड़ी खबर, पटना में महंगी होगी जमीन और फ्लैट की रजिस्ट्री, इस महीने से हो सकता है लागू। जी हाँ, बिहार की राजधानी पटना में अब ज्यादातर हिस्सों में जमीन, मकान, फ्लैट आदि का निबंधन बिना सर्किल रेट बढ़े ही महंगा होने वाला है। इस संबंध में पटना जिला निबंधन कार्यालय ने निबंधन विभाग को एक प्रस्ताव भेजा है। इस प्रस्ताव में सड़कों को प्रमोट किया गया है। इसके मुताबिक अब बीस फुट के बदले पंद्रह फुटों से अधिक चौड़ी सड़क को मेन रोड या मुख्य सड़क और 25 फुट से अधिक चौड़ी सड़क को प्रधान सड़क के रूप में अधिसूचित करने की बात की है और जिन सड़कों को मुख्य सड़क से प्रधान सड़क के रूप में अधिसूचित किया जाएगा उसके किनारे की जमीन का सर्किल रेट 10 लाख तक बढ़ सकता है। आपको बता दें कि अभी के समय में मुख्य सड़क का सर्किल रेट 16 लाख और प्रधान सड़क का सर्किल रेट 26 लाख रुपए है। सर्किल रेट के अनुसार ही निबंधन शुल्क लगता है, इसलिए निबंधन शुल्क महंगा हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, बच्चों को एनीमिया से बचाने के लिए प्रत्येक माह 19 तारीख को आयरन सिरप बांटेगी बिहार सरकार। जी हाँ, एनीमिया मुक्त भारत के अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग की ओर से प्रत्येक माह के 19 तारीख को आयरन फोलिक एसिड सिरप का वितरण अन्नप्राशन दिवस पर किया जाएगा। इसे छह माह से उनसठ माह के बच्चों के बीच आशा की उपस्थिति में आंगनबाड़ी सेविका के माध्यम से वितरित किया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, बिहार में लाखों लोगों के नाम वोटर लिस्ट से हटाने की तैयारी, सिर्फ इस जिले से हटेंगे डेढ़ लाख नाम। जी हाँ, बिहार में वोटिंग प्रतिशत को बढ़ाने के लिए कवायद चलती रहती है, लेकिन इसके बाद भी वोटिंग प्रतिशत ऊपर नहीं जा पाता है। इसकी बड़ी वजह एक ही वोटर के कई जगह नाम दर्ज होना भी है। इसी क्रम में इनकी असली वजह को आयोग ने तलाश लिया है। अब राज्य के लाखों मतदाताओं के नाम मतदाता सूची से हटाए जाने की तैयारी शुरू हो गई है। आपको यह देख लेना चाहिए कि आपका नाम भी इस लिस्ट में तो नहीं है। आपको बता दें कि पता चला है कि सिर्फ भोजपुर में एक लाख इकचालीस हजार नब्बे लोग ऐसे वोटर हैं जिनके नाम दो जगह पर मिले हैं। उनके नाम एक जगह की सूची से हटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बड़ी खबर, बिहार में अब परीक्षाओं का शुरू होगा दौर, सत्र को पटरी पर लाने की कवायद हुई तेज, कैलेंडर जारी। जी हाँ, पटना विश्वविद्यालय समेत तमाम विश्वविद्यालय व कॉलेज में अब परीक्षाओं का दौर शुरू होने वाला है। सत्र को पटरी पर लाने की कवायद तेज हो गई है। लगभग सभी विश्वविद्यालय में सत्र लेट चल रहा है, कहीं सात महीने तो कहीं दो वर्ष तक सत्र लेट चल रहा है। पटना विश्वविद्यालय में नामांकन समाप्ति पर और पीजी फर्स्ट सेमेस्टर की कक्षाएं चौदह फरवरी से शुरू हो गई है। वहीं स्नातक की कक्षाएं पहले से प्रारंभ हो गई थी। इसके साथ ही पीजी सेकेंड व फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएं उन्नीस व इक्कीस फरवरी से होगी। वहीं अब यूजी पीजी की परीक्षाएं भी इस पर मई तक करा जून में रिजल्ट देकर सत्र को नियमित कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार विश्वविद्यालय में फरवरी के अंत तक शुरू होगी परीक्षा। पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट क्लियर नहीं, सेकंड की होगी परीक्षा। परीक्षा नियंत्रण का तर्क, पेंडिंग में सुधार हो रहा है। जी हाँ, बिहार विश्वविद्यालय के पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट के बाद अब तक पेंडिंग क्लियर भी नहीं हुआ है, तब तक अगले सेमेस्टर की परीक्षा की तैयारी शुरू हो गई है। सेशन लेट होने के कारण परीक्षा विभाग फर्स्ट सेमेस्टर के रिजल्ट के एक माह बाद ही सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा लेने जा रहा है। अठारह फरवरी तक विलंब शुल्क के साथ फॉर्म भरवाया जाएगा। माह के अंत में परीक्षा भी शुरू हो जाएगी। परीक्षा नियंत्रण डॉक्टर संजय कुमार ने कहा है कि एक दो दिनों में प्रोग्राम भी जारी कर दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि पेंडिंग में सुधार हो रहा है, लेकिन इसके लिए इंतजार करेंगे तो आगे की परीक्षा में देरी हो जाएगी। और अंत की बड़ी खबर, पंजाबी एक्टर दीप सिद्धू के सड़क हादसे में हुई मौत। सिंधु बॉर्डर के पास केएमपी एक्सप्रेसवे पर हुआ हादसा। जी हाँ, पंजाब के मशहूर एक्टर दीप सिद्धू के सड़क हादसे में मौत हो गई है। दीप सिद्धू अपने साथियों के साथ दिल्ली से पंजाब लौट रहे थे, तभी सिंधु बॉर्डर के पास केएमपी एक्सप्रेसवे पर सड़क हादसे के शिकार हो गए। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिजली कंपनियों के द्वारा बिहार में बिजली दर को बढ़ाने का फैसला सही है नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।